वासिम जिला फ्रेंड्स यह जिला महराष्ट राज्य के उत्तरमध्यभाग में इस्तित है यह जिला वितर्ब उफ्चेत्र का एक महत्पोन जिला है जिले का प्रसास्निक मुख्याले वासिम सहर में है इस्तित है और वासिम जिला अमरावती डिविजन का हिस्सा है फ्रेंड्स इतिहास में वासिम वच्छ गुल्मा के नाम से भी जाना जाता था जो कि वाकाटा वन्सके राजदानी हुआ करती थी दोस्तो वासिम जिले का गठन एक जुलाई 1998 में किया गया था वर्च 1905 में बिटिस काल के दोरान वासिम जिले को तो अलग-अलग अकुला और यवतमाल जिलो में विवाजित किया गया था तो वासिम अकुला जिले का हिस्सा हुआ करता था फ्रेंस इसके उत्तर में अकूला जिला, उत्तर पूर्व में अमरावती, दक्चिन में हिंगोली, पस्षीम में बुलधाना और पूर्व में यवत्माल जिला हिस्तित है, जिले से वयन गंगा, काश, अरुनावती, आदी नदिया भती है फ्रेंस वासिम जिला कुल 5,150 वर्ग किलोमेटर के छेतरपल में फैला हुआ है, 2011 की जंगर्नाख्यानुसा वासिम जिले के कुलावादी 11,90,930 लिंगानुपात और साक्चरतद 81 प्रतिसाद बात प्रसास ने सनरचना की करे तो वासिम जिले की छेता सील, मालेगा, मंगरूल पे करंजा, मनोरा, वासिम और रिसोद, तीन सबडिविजन, एक लोक्षभा, तीन विदाम सभा, एक जिला कोड, एक जिला स्वता, शामिला, दोस्तों बात करते हैं वासिम जिले के फिमस प्लेसिस की, पदमतीर्थ, बालाची मंदिर, बालाजी तलाओ, मध्य मेश्वर मं नाराण महराज मंदिर, काटेपुलना भ्यारण, आदि, फ्रेंड्स बात करते हैं वासिम जिले के प्रमोग सिक्चन संसत्थानों की, तो गवर्मेंट पॉलेटेखनिक कॉलेज, राजिस्थान आर्यांग आल्ट कॉलेज, सनमती इंजिनिरिंग कॉलेज, श्रीबालाजी अध्यापक महाविद्धाले, श्री सिवाजी डिएट कॉलेज, श्री सिवाजी हाई स्कूल, केंद्री विद्धाले, ज्वाहर नवदा विद्धाले, नगर परिशाद स्कूल, द वर्ल्ड स्कूल, सांती निकेतन, इंगलिस स्कूल आदि फ्रेंट्स यह जिला प्रमोकरूफ से एक कर्शी वर्दान जिला जिली में धान गेहुं जुआर बाजरा कपास तूवर सोया बिन आदिके खेती की जाती है फ्रेंट्स यहां हिंदी मराठी इंगलीज आदिवासा बूले जाती है फ्रेंट्स यहां हिंदू 71.83% बॉद 14.98% मुश्लिम 11.98% बाकी अन्य धर्मोको मानने आवले लोग है वरान महराष्टियन धाली यहांका प्रसिद्ध भुजन है फ्रेंट्स वासिम जिले से राज्जे की राजधानी मुंबई 552 किलो मिटर तथा देश की राजधानी दिल्ली 1231 किलो मिटर की दूरी पर बसी हुई बात आवा गमन की करें तो यहांका नस्दी के हवायब्डा आउरंगाबाद एरपोर्ट है जबकि वासिम रेल्वे स्टेशन यहांका मुख्य रेल्वे स्टेशन है आप सड़क मार्ग द्वारा भी यहां आसानी से पहुच सकते हैं यह सड़क मार्ग द्वारा देश के सभी बड़े बड़े सहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है So friends, I hope कि आपको मेरी या वीडियो पसंद आए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको मेरी या वीडियो कैसे लगी So friends, मिलते हैं जल्द किसी और वीडियो के साथ जब तक के लिए गुडबाई, टेक क्यार, जहें